क्या आप सोच सकते हैं कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब केले सिर्फ किस्से कहानियों में ही बचेंगे? लगता है कि वो दिन अब बहुत दूर नहीं है। ऐसा हो सकता है कि अगले पांच से दस सालों में केला इस दुनिया से गायब हो जाए। केलों पर सिगाटोका नाम की एक बीमारी का खतरा मंडरा रहा है और इसकी वजह से दुनिया भर में केलों का उत्पादन 40 फीसदी घट चुका है। आइए इस बीमारी को समझते हैं।
यहाँ छोटे जेट प्लेन से बचकर चलने की चेतावनी दी गई है, क्योंकि इन जेट प्लेन का इस्तेमाल यहाँ केले के खेतों में दवा छिड़कने के लिए किया जा रहा है। केलों को ब्लैक सिगाटोका नाम की बीमारी से बचाने के लिए हफ्ते में दो तीन बार फफूंद मारने वाली दवा छिड़की जाती है। ये फफूंद केलों के लिए उतनी ही खतरनाक है जितनी इंसानों के लिए प्लेग। डार्विन पलासियोस के पास चार बगान हैं।
La sigatoka negra no es una enfermedad que se la puede erradicar, es una enfermedad con la que uno tiene que aprender a, a convivir, porque siempre va a estar presente.
सिगाटोका नेग्रा ऐसी बीमारी है जिसे आप खत्म नहीं कर सकते, आपको इससे निपटना सीखना होगा।
Es un hongo, un hongo que en base a las condiciones favorables de temperatura, condiciones favorables de, de humedad, siempre va a estar presente.
ये एक ऐसी फफूंद है जिसके लिए यहाँ तापमान और नमी अनुकूल है, इसीलिए बनी रहेगी। हम बस ये कर सकते हैं कि नियमित रूप से जांच करते रहें और इस बात पर ध्यान दें कि कहीं ये फैल ना जाए और पौधों को नुकसान न पहुंचाए।
Lo que uno puede hacer es eh, eh, tratar de que no nos haga daño, siempre tenerla controlada para que no nos afecte y poder cosechar banano con una muy buena cantidad de hojas sanas.
अगर पत्ते स्वस्थ रहेंगे तो फल भी खराब नहीं होंगे।
एक बार सिगाटोका फैल जाए तो फिर इसे रोकना नामुमकिन है। इक्वाडोर में अब तक सब कुछ ठीक रहा है। यहाँ की हवा में उतनी नमी नहीं है जितनी कि मध्य अमेरिका में। वहाँ तो यहाँ की तुलना में तीन गुना ज्यादा छिड़काव करना पड़ता है। केले की खेती करना आसान भी है। केले के पेड़ के इर्द गिर्द छोटे छोटे पौधे उगने लगते हैं, जिनमें नौ महीने बाद फल लग जाता है।
O sea, puede hacer un escogitamiento de las mejores plantas y esas plantas las propagamos en laboratorio para que se puedan, como, ojalá el término sea el correcto, como clonar, para que todas sean parecidas con las mismas características genéticas.
हम सबसे अच्छे पौधे चुनते हैं और फिर लैब में उनका क्लोन करवाते हैं ताकि पूरी फसल का वैसा ही जेनेटिक ढांचा मिले। इससे हम ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि सभी फलों की गुणवत्ता बेहतरीन होगी, उनका वजन अच्छा होगा और प्रति हेक्टेयर बेहतरीन पैदावार मुमकिन हो सकेगी।
Y, y eso nos, nos asegura que, que ten, vamos a tener un mejor racimo, un, un, un racimo de mayor peso que nos dé mayor producción por hectárea.
लेकिन केले उगाने का ये तरीका खतरनाक भी है, क्योंकि इस तरह पौधा अपनी जेनेटिक संरचना को खुद तो बदल नहीं सकता और ऐसे में कुदरत में मौजूद अपने दुश्मनों से वो अपना बचाव भी नहीं कर पाता। पूरी दुनिया में केले की एक ही किस्म उगाई जा रही है, कैवेंडिश, और ये किस्म खुद को फफूंद से बचाने में सक्षम नहीं है। ग्राहकों को इन कीटनाशकों और फफूंदनाशकों से कोई खतरा नहीं है, लेकिन केले उगाने वालों को है। इक्वाडोर में ऑर्गेनिक केलों की मांग बढ़ती जा रही है। कुल पैदावार का दस फीसदी हिस्सा ऑर्गेनिक केलों का है। इनके लिए नए बागान भी लगाए जा रहे हैं, जैसे कि ये एल पिंको। गोंजालो मार्क्स पेनारेटा पहले कीटनाशक बनाने वाली एक फैक्ट्री में काम करते थे। तीन साल काम करने के बाद वे बीमार पड़ गए।
Trabajaba por una, una, una empresa que vende insumos agrícolas, productos, pesticidas y todo eso.
मैं एक फैक्ट्री में काम करता था जहाँ खेती बाड़ी का सामान बनाया जाता था, कीटनाशक वगैरह।
Entonces yo tenía que estar en las fumigaciones y viendo que el avión haga los pases y me caía el producto a mí.
मुझे वहाँ काम करना होता था जहाँ कीटनाशक छिड़का जाता था। जेट प्लेन ने मेरे ऊपर कीटनाशक छिड़का, उसी से मैं बीमार हो गया।
Entonces eso me perjudicó un poco la salud. El uso de pesticidas, hay productos que al, al personal de campo, cuando llegan a una mayoría de edad, eh, produce pérdida de uñas, cáncer, caída de cabello, pérdida de visión.
कीटनाशकों के इस्तेमाल से यहाँ बागान में काम करने वाले लोग बीमार हो रहे हैं। एक उम्र के बाद उनके नाखून गिरने लगते हैं, बाल गिरने लगते हैं, उन्हें कैंसर हो जाता है, आँखों की रोशनी चली जाती है। यहाँ अति हो रही है।
Entonces el uso de esto es demasiado.
कीटनाशकों के नुकसान के बारे में कोई आधिकारिक आंकड़ा तो मौजूद नहीं, लेकिन यहाँ काम करने वाला हर शख्स किसी न किसी को जानता है जो बीमार हुआ है। ऑर्गेनिक बागानों में रसायनों के इस्तेमाल की अनुमति नहीं। यहाँ ऑर्गेनिक खाद का इस्तेमाल होता है और सीगाटोका फफूंद से बचने के लिए खास किस्म का तेल इस्तेमाल किया जाता है।
Usted entra a una finca convencional y es como que mirar a la luna, tierra mojadita, no encuentra nada.
अगर आप एक सामान्य बागान में रात को अंधेरे में घूमने निकलें तो आपको ज़मीन पर कुछ भी नहीं मिलेगा, लेकिन ऑर्गेनिक बागान में घास फूस, चींटियाँ सब मिलेंगे, कई तरह के कीड़े दिखेंगे।
Mientras usted camina en una finca orgánica, encuentra maleza, encuentra lombrices, encuentra hormigas, encuentra de, de todo tipo de insectos.
यहाँ हासिएंदा मदाया बागान में डार्विन पलासियोस ने उत्पादन को स्टैंडर्डाइज किया है। फ़सल पर व्यवस्थित रूप से नज़र रखी जाती है। इस तरह से वे पानी, खाद और कीटनाशक का सिर्फ़ ज़रूरत पड़ने पर ही इस्तेमाल करते हैं। ऐसा करके पैसे की भी बचत होती है।
Aquí eh, podemos tener la información de todos los racimos.
कटाई होने के बाद हमें यहाँ केलों की सारी जानकारी मिल जाती है।
El primer, la primera información que, que tenemos es el peso del racimo.
सबसे ज़रूरी जानकारी है वज़न। इसके अलावा हम देख सकते हैं कि फल की उम्र क्या है और कौन सा पार्सल बागान में कहाँ से आया है।
Y además eh, colocamos el, el, la edad del racimo y también colocamos de qué lote viene.
इस जानकारी के आधार पर हम देख सकते हैं कि कौन से फलों में खराबी है और फिर जहाँ ज़रूरत है, बस वहीं सुधार करते हैं।
Y en base a, la, a los registros de, de toda la producción que sale de cada lote, nosotros podemos eh, hacer mejoras eh, eh, dependiendo de las necesidades que tenga cada lote.
और आखिरकार केलों को यूरोप और दूसरे देशों के सफ़र के लिए तैयार किया जाता है। पैकिंग के दौरान ये हरे ही होते हैं। समुद्र के रास्ते अपनी मंजिल पर पहुँचने के बाद ही एथिलीन लगाकर इन्हें पकाया जाता है। रिसर्चर अब केलों की ऐसी किस्मों पर काम कर रहे हैं जिन पर फफूंद असर ना कर सके। कीटनाशकों और रसायनों से बचने का एक यही तरीका दिख रहा है, फिर शायद केले को गायब होने से बचाया जा सके।